Hello and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. आज के समय तालिबान के जो भी मेन लीडर्स हैं, जो भी टॉप लीडर्स हैं, दुनिया भर में उनकी बातचीत हो रही है। कौन सा लीडर कौन से डिपार्टमेंट को संभालता है, कल को कौन सा देश कैसे तालिबान से बात करेगा अगर अफगानिस्तान के साथ रिलेशंस इंप्रूव करने हैं। तो इस सब के बीच में एक पर्टिकुलर लीडर तालिबान का भारत में काफ़ी फेमस हो गया है, क्योंकि अचानक से कई इंडियंस को यहाँ पर याद आया है कि स्टैनिकजाई, जो आज के समय तालिबान के जो टॉप टेन लीडर्स हैं उनमें से एक है, ये एक्चुअली इंडिया में आया था 1982 में और इसने डेढ़ साल तक IMA में ट्रेनिंग ली थी, Indian Military Academy में ट्रेनिंग ली थी, बाद में वापस अफगानिस्तान में गया और इवेंचुअली तालिबान को ज्वाइन कर लिया। यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल है, Army veterans of India remember top Taliban leader Stanikzai as Sheru from 1982 IMA batch. और इसका जो पूरा नाम है ये स्टैनिकजाई नहीं है, पूरा नाम है शेर मोहम्मद अब्बास। जब ये भारत में आया था ट्रेनिंग के लिए तब इंडिया में इसको एक निकनेम दिया गया था शेरू। नाउ इसकी कहानी क्या है, इस इंसिडेंट से हम क्या लेसन ले सकते हैं, डिस्कस करेंगे ये सब। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि Indian Military Academy IMA जो आपको मिलेगी देहरादून में, इसका मोटो क्या है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, भारत रक्षक, वीरता और विवेक, शक्ति और शौर्य, या फिर none of the above. Comment section में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ना मोहम्मद शेर अब्बास की अगर हम बात करें तो ये एक तरीके से तालिबान का विदेश मंत्री है, अफगानिस्तान का ही विदेश मंत्री आप इसको कह सकते हैं। हालांकि अभी के लिए किसी मिनिस्टर को डेजिग्नेशन मिली नहीं है, तो मैं कहूंगा अनऑफिशियली ये विदेश मंत्री ही है उनका। और इसका रीजन भी है, जो भी इंटरनेशनली बात करनी है, यूएसए से बात करनी है, चाइना से बात करनी है, दोहा में बैठकर रशियंस अमेरिकन्स के साथ एक मीटिंग करनी है, हर जगह तालिबान को लीड करता है शेर मोहम्मद अब्बास। और 2016 में तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेलीगेशन लेकर चाइना में भी गया था और चाइना से बातचीत करी थी कि किस तरीके से तालिबान इन the future वापस पावर में आ सकता है। ना अब आप पूछेंगे कि क्या इसका जन्म भारत में हुआ था या फिर इसका जन्म अफगानिस्तान में हुआ था? देखिए, जन्म इसका हुआ था अफगानिस्तान में, in the Logar province of Afghanistan. 1963 में इसका यहाँ पर जन्म हुआ। उसके बाद 20 साल की उम्र में ये आया भारत और भारत में इसने डेढ़ साल तक ट्रेनिंग ली Indian Military Academy में। अब यहाँ पे आप कहोगे ये कैसे हो गया, पैदा अफगानिस्तान में हुआ है, फिर भारत में आकर देहरादून में ट्रेनिंग ले ली, वो भी IMA में। देखो उस टाइम क्या था कि 1970s में इंडिया ने ओपन किया था एक India Afghan defence cooperation programme. इस प्रोग्राम के अंदर क्या था कि जो यंग होनहार बच्चे हैं अफगानिस्तान के, ये ग्रेजुएशन के बाद, फॉर एग्जांपल शेर मोहम्मद अब्बास ने पॉलिटिकल साइंस में ग्रेजुएशन कंप्लीट करी, तो ग्रेजुएशन के बाद ये आ सकते थे भारत में और इनको यहाँ पर ट्रेनिंग मिलती थी at the Indian Military Academy. और यहाँ पे आप देख पाओगे ये फोटो है IMA की, और IMA फंक्शनल बनी थी 1932 में, और तब से लेकर अब तक आप अगर देखो तो कई फॉरेन नेशनल्स हैं, अफ्रीका से, एशिया की वेरियस कंट्रीज से, इवन मैं कहूँगा साउथ अमेरिका से, जो भारत में आए हैं, IMA में ट्रेनिंग ली है और उसके बाद अपनी रिस्पेक्टिव कंट्री में जाकर अपनी आर्मी के लिए सेवा करी है। नाउ इंडिया ने यहाँ पर यही सोचा कि शेर मोहम्मद अब्बास यहाँ पर ट्रेनिंग ले रहा है, फिर उसके बाद अफगानिस्तान की जो ऑफिशियल आर्मी है उसके लिए प्रॉपरली काम करेगा, अपने देश की रक्षा करेगा। और उस टाइम शेर मोहम्मद अब्बास के कहीं से भी कोई भी रेडिकल व्यूज नहीं थे, कहीं से कोई आइडिया नहीं था कि कल को जाकर ये तालिबान को ज्वाइन कर लेगा और तालिबान में भी एक टॉप लीडर बनेगा, यूएसएसआर यूएसए दोनों के अगेंस्ट लड़ाई करेगा। उस वक्त किसी को भी इसकी आशंका नहीं थी। जिन इंडियंस ने इससे बात करी थी जब ये भारत में आया था, उन सब की मेमोरी यही है कि बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ आदमी था, मूछ रखता था, मुस्टैच थी इसकी और कहीं से कोई भी रेडिकल व्यूज इसके नहीं थे। मगर जैसे ही इसकी ट्रेनिंग खत्म हुई, ये वापस गया अफगानिस्तान में और इसने अफगान नेशनल आर्मी में एज ए लेफ्टिनेंट काम किया। मगर ऑब्वियसली कुछ ही साल यहाँ पर फॉर्मल आर्मी में काम करने के बाद इसने ज्वाइन कर लिया तालिबान को। ना यहाँ पे आपको समझना होगा कि अफगानिस्तान के साथ हुआ क्या था और किस तरीके से इसने तालिबान को ज्वाइन किया होगा, और तब आप समझ पाएंगे कि आज के समय जो तालिबान फॉर्म हो चुका है इसकी कुछ हद तक हिस्ट्री क्या है। देखो, अफगानिस्तान के इतिहास में एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट आया दिसंबर 1979 में, जब यूएसएसआर यूएसएसआर आज से कई साल पहले एक कंट्री हुआ करता था जो 1991 में टूट के बिखर गया। यहाँ पे आप देख पाओगे ये है उस वक्त के यूएसएसआर का मैप। तो 1979 में यूएसएसआर के लीडर्स ने यह सोचा कि चलो क्यों ना हम अफगानिस्तान को इन्वेड कर दें, क्योंकि हमारी वैसे ही एक बहुत ही बड़ी बॉर्डर है विद अफगानिस्तान। तो यूएसएसआर ने सीधा सीधा इन्वेड कर दिया अफगानिस्तान को और उसके बाद 1982 तक एक तरीके से सिविल वॉर स्टार्ट हो गई विद इन अफगानिस्तान। कई लोग थे वो यूएसएसआर के साथ थे, वो चाहते थे कि अफगानिस्तान बन जाए एक कम्युनिस्ट कंट्री, मगर कई लोग और थे वो चाहते थे कि यूएसएसआर जल्द से जल्द उनके देश से बाहर निकले। इस दौरान क्या हुआ कि यूएसए ने सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया तालिबान को। इनिशियली आप अगर देखो तो तालिबान के जो मेन क्रिएटर्स हैं वो हैं यूएसए, यूनाइटेड किंगडम और पाकिस्तान। इन तीनों ने मिलकर प्लान ये बनाया कि जो ये तालिबान ग्रुप है ये गुरिल्ला वॉरफेयर करेगा यूएसएसआर के अगेंस्ट, छुप छुप के उनको अटैक करेगा और धीरे धीरे यूएसएसआर को ये इतना परेशान कर देंगे कि कई सालों के लड़ाई के बाद यूएसएसआर को जब लगेगा कि इस देश का कुछ नहीं हो सकता, हमारे काबू में नहीं आएगा ये, यूएसएसआर खुद ही थक के वापस चला जाएगा अपने देश में। और हुआ भी यही, यूएसएसआर ने अफगानिस्तान में एंट्री करी 1979 में, 10 साल तक संघर्ष किया, कोशिश किया कि कैसे भी करके अफगानिस्तान काबू में आ जाए, मगर तालिबान की वजह से 1989 में ही बिकॉज ऑफ हैवी लॉसेस 15,000 सैनिकों की मौत के बाद इन्होंने डिसाइड किया कि बस बहुत हो गया, अफगानिस्तान से अब बाहर निकलने का टाइम आ चुका है। तो जो ये दौर था तालिबान के राइज का और यूएसएसआर के अफगानिस्तान से बाहर निकलने का, उसी टाइम यहाँ पर शेर अब्बास ने ज्वाइन कर लिया तालिबान को। और बाद में जब 1996 में तालिबान ने पूरे अफगानिस्तान को कॉन्कर कर लिया सिवाय नॉर्दर्न पार्ट के, क्योंकि वहां पे नॉर्दर्न अलायंस था, उस टाइम शेर अब्बास ने इंटरनेशनली तालिबान के लिए काफ़ी डिप्लोमेसी करी और कोशिश करी कि मैक्सिमम कंट्रीज प्रो तालिबान हो जाएं। ना ये सब देख के आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, कितनी अजीब बात है, इंडिया में आया, ट्रेनिंग ली, आज के समय तालिबान को ज्वाइन कर लिया। ऑब्वियसली जब ये भारत में आया होगा और अगर उस वक्त हमको पता लगता कि ये कल को तालिबान को ज्वाइन कर लेगा तो इसको हम ट्रेनिंग नहीं देते। मगर देखिए इस सिचुएशन में हम कुछ कर नहीं सकते, यहाँ पर कोई पॉलिसी नहीं है कि कल को हम चेंज कर दे जिससे हम इंश्योर कर पाए कि ऐसा ना हो। कंट्रीज़ के साथ समझौते होते हैं डिफेंस कोऑपरेशन के, वहाँ के लोग भारत में आते हैं ट्रेनिंग के लिए। अब उस दौरान कोई आदमी हमारे देश में आ गया, ट्रेनिंग ले ली, वापस जाकर तालिबान जैसे ग्रुप को ज्वाइन कर लिया, ये तो देखिए कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। मगर थैंकफुली जब ये फॉरेन नेशनल्स इंडिया में ट्रेनिंग ले रहे होते हैं तब इनको इंडियन आर्मी के बारे में जानकारी ऑलमोस्ट ज़ीरो परसेंट मिलती है। इनको कोई आइडिया नहीं मिलता कि हमारी फॉर्मेशंस क्या है, हमारे प्लान्स क्या है, कौन सा हम इक्विपमेंट यूज़ करते हैं। आर्मी की एक्चुअल फंक्शनैलिटी से ये काफ़ी दूर रहते हैं। तो कल को ये कोई डर नहीं है कि हमारे देश में ट्रेनिंग लेकर कोई हमारे देश पर ही अटैक कर ले। तो शेर मोहम्मद अब्बास का केस बहुत हद तक रेयर है। मोहम्मद अब्बास के बाद कई अफगानिस्तान के नागरिक हैं, भारत में आए हैं, ट्रेनिंग ली है, अपने देश में अपनी आर्मी की सेवा करी है। ये मैं कहूँगा एक एक्सट्रीमली रेयर केस है। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि IMA Indian Military Academy का मोटो क्या है। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी, वीरता और विवेक। यहाँ पे आप देख पाओगे वीरता और विवेक, इंग्लिश में इसका मतलब हुआ वैलर एंड विजडम। ये है motto of the Indian Military Academy. और फाइनली यहाँ पे मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर आप Unacademy की जो ऐप है ये डाउनलोड भी कर सकते हैं। चूज करिए the exam of your choice. For example अगर आपको यहाँ पर चूज करना है UPSC CSE, click on UPSC CSE, get subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं कोर्स। अभी के लिए टू मंथ कोर्स भी अवेलेबल है, since prelims is just around the corner, तो ये भी आप परचेज कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये का कोर्स है दो महीने का, मगर पंद्रह हज़ार भी पे मत कर देना। यूज़ करो यहाँ पे प्रोमो कोड पी डी टेन और प्राइसेस और ज़्यादा यहाँ पे गिर जाएंगे, आपको मिलेगा यहाँ पे additional discount. So use the promo code P D ten and save your money. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.